सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? तो जवाहर सुरंग जो है फ्रेंड्स, ये बनिहाल दर्रे में स्थित है, जो कि भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में है। ये जो दर्रा है फ्रेंड्स, जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। इसी दर्रे में जवाहर सुरंग है, तो बनिहाल दर्रे को जवाहर सुरंग के नाम से जाना जाता है। आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? तो देखिए फ्रेंड्स, सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जब आर्यों की सभ्यता भारत में शुरू होती है तो ये जो आर्य हैं ये खैबर दर्रे से भारत में आए थे, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। कौन सा दर्रा है ये? खैबर दर्रा। Answer A. निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, सिक्किम राज्य के सभी दर्रे पूछे जाते हैं। इनमें से देखिए नाथुला और जेजेपला दर्रा जो है ये सिक्किम राज्य में स्थित है। देखिए नाथुला दर्रे से सबसे ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि ये जो 1962 में भारत चाइना वॉर हुआ था उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका इसने अदा की थी। कौन सा दर्रा है ये? नाथुला दर्रा। इसके अलावा देखिए जेजेपला दर्रे की अगर बात की जाए तो ये भी भारत के सिक्किम राज्य में है, जो कि दार्जिलिंग से तिब्बत को जोड़ता है। दार्जिलिंग से होकर तिब्बत जाने तक का मार्ग जेजेपला दर्रे से होकर गुजरता है। तो नाथुला और जेजेपला दर्रा दोनों ही भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पर दो सूचियां दी गई है, एक पर्वतीय दर्रे की है और दूसरे में पूछा गया है कि ये दर्रे किस राज्य में स्थित है। तो चलिए इनकी जोड़ियों को मिला लेते हैं हम यहाँ पर। तो फ्रेंड्स नाथुला दर्रा अभी हमने डिस्कस किया था कि ये भारत के सिक्किम राज्य में है, तो देखिए ए का तो थ्री हो जाएगा। इसके बाद देखिए बोमडिला दर्रा जो है ये भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में है, तो बी का हो जाएगा वन। तुजू दर्रा भारत के मणिपुर राज्य में है, तो सी का हो जाएगा टू। और शिपकिला दर्रे की अगर हम बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, तो डी का हो जाएगा फोर। अब देखिए ये जो क्रम है ये ऑप्शन सी में दिया गया है, तो आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? तो देखिए थालघाट और भोरघाट दर्रे भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, तो ये पश्चिमी घाट के दर्रे हैं। और पालघाट दर्रा भारत के केरल राज्य में स्थित है, तो ये भी भारत में पश्चिमी घाट का दर्रा है। लेकिन पीपली दर्रे की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो ये पश्चिमी घाट का हिस्सा नहीं है, क्योंकि ये भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। तो आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि पीपली दर्रा पश्चिमी घाट का हिस्सा नहीं है। पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है?
तो देखिए, अभी हमने इस दर्रे की बात की है, हमें इस दर्रे के बारे में ये तो पता चल गया कि ये भारत के केरल राज्य में है। तो सबसे पहले तो देखिए इस फैक्ट को याद रखिएगा कि पालघाट दर्रा केरल राज्य में है। ये दर्रा देखिए केरल और तमिलनाडु राज्यों को जोड़ता है और ये दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियों के मध्य में स्थित है। तो केरल और तमिलनाडु को जोड़ने वाला दर्रा पालघाट दर्रे के नाम से जाना जाता है। पीर पंजाल श्रेणी में स्थित कौन सा दर्रा है जो मनाली को लेह से जोड़ता है? तो ऐसा दर्रा फ्रेंड्स रोहतांग दर्रा है, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है और मनाली को लेह से जोड़ता है। Answer B. आगे देखिए, पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? अब क्योंकि फ्रेंड्स ये दर्रा राजस्थान में है तो आप सभी जानते हैं कि इन चारों में से अरावली पर्वतमाला एक ऐसी पर्वतमाला है जिसका विस्तार भारत के राजस्थान राज्य में है। Answer D. Bomdila दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। बोमडीला दर्रा फ्रेंड्स भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। इस दर्रे से होकर देखिए तवांग घाटी से तिब्बत जाने का मार्ग गुजरता है। किस दर्रे से? बोमडीला दर्रे से। किस राज्य में है ये फ्रेंड्स? अरुणाचल प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पालघाट निम्नलिखित में से किसके मध्य स्थित है? तो देखिए जस्ट अभी हमने इस क्वेश्चन पर डिस्कस किया है। केरल का पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियों के मध्य में स्थित है और राज्य पूछे जाए तो केरल और तमिलनाडु राज्य के मध्य में नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियां। जोजिला दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो फ्रेंड्स जोजिला दर्रा जो है भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है, जो कि श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। जम्मू कश्मीर। जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो देखिए इन चारों में से फ्रेंड्स जम्मू से श्रीनगर का जो मार्ग है वो बनिहाल दर्रे से होकर गुजरता है। बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। उस दर्रे का नाम बताइए जिसे उत्तराखंड में तीर्थ यात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स और काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए कैलाश मानसरोवर के जो यात्री है वो लिपुलेख दर्रे से होकर गुजरते हैं और ये दर्रा भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए चार दर्रों में उनके राज्यों में से कौन सा सुमेलित नहीं है, इसके बारे में इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखिए लिपुलेख दर्रा भारत के उत्तराखंड राज्य में है, बिल्कुल सही। नाथुला दर्रे की अगर हम बात करें तो ये भारत के सिक्किम राज्य में है फ्रेंड्स, न कि अरुणाचल प्रदेश राज्य में। तो बी यहां पर हमारा सही आंसर हो जाएगा।
नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम राज्य में है। तो इस प्रकार ये यहाँ पर सुमेलित नहीं है। रोहतांग दर्रे की बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश में है और पालघाट दर्रा भारत के केरल राज्य में है। आगे देखिए, महान हिमालय में स्थित माना दर्रा जो कि उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है, यह किस राज्य में स्थित है? तो देखिए, सबसे पहला फैक्ट तो हमको यहाँ पर यह पता चल गया कि माना दर्रा जो है उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। तो इससे आपको यह भी पता चल जाएगा कि यह भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। आंसर बी, माना दर्रा भारत के उत्तराखंड राज्य में है। जोजिला दर्रा जोड़ता है तो किसको जोड़ता है फ्रेंड्स? ये श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। कौन सा दर्रा? जोजिला दर्रा। आगे देखिए, खैबर का दर्रा कहाँ है? तो देखिए, स्टार्टिंग में ही हमने इस पर डिस्कस किया था। जब आर्य भारत आए थे तो वो खैबर दर्रे से भारत में आए थे। ये दर्रा वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। कौन सा दर्रा है? खैबर दर्रा। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है? तो देखिए, बाराला, पाचाला और शिपकिला दर्रा, ये तीनों ही भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में हैं। लेकिन जेजेपला दर्रे की अगर हम बात करें तो ये भारत के सिक्किम राज्य में है। तो जेजेपला दर्रा एक ऐसा दर्रा है जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में नहीं है। बड़ाला चाला दर्रा यह हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। समुद्र तल से यह कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो देखिए, सबसे पहले तो ये पता रखिए कि यह हिमाचल प्रदेश राज्य में है। कौन सा दर्रा? बड़ाला चाला दर्रा। और यह दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है। किस किस को जोड़ता है? मनाली को लेह से। अब इसकी अगर हम ऊंचाई की बात करें तो 4890 मीटर ऊंचा है फ्रेंड्स बड़ाला चाला दर्रा। तो आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। मनाली को लेह से जोड़ने वाले बड़ाला चाला दर्रे की ऊंचाई 4890 मीटर है और यह भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। क्लियर? इसके बाद आगे आ जाइए। निम्नलिखित में से किस दर्रे को जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाले गेटवे के रूप में जाना जाता है? जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाले गेटवे के रूप में बनिहाल दर्रे को जाना जाता है। यह भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? काफी बार हमने इस पर डिस्कस किया है, अब तो आपको इसका आंसर पता भी चल गया होगा। नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम राज्य में है। निम्न में से कौन सा दर्रा है जो म्यांमार और भारत की सीमा पर स्थित है? तो इन चार में से दीफू दर्रा फ्रेंड्स एक ऐसा दर्रा है जो कि म्यांमार और भारत की सीमा पर स्थित है। अगर राज्य पूछा जाए तो यह भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है।
कौन सा दर्रा? दीफू दर्रा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म दर्रे के संदर्भ में सही है? तो देखिए, इन चार दर्रों का हमें राज्य बताना है कि कौन सा सही है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम रोहतांग दर्रे की बात करें तो ये भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में है, तो ये तो हो गया गलत। लिपुलेख दर्रा भारत के उत्तराखंड राज्य में है, बिल्कुल सही। बोमडीला दर्रा भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में है, न कि हिमाचल प्रदेश राज्य में। और नाथुला दर्रा भारत के सिक्किम राज्य में है। तो आंसर बी एक ऐसा दर्रा है जो राज्यों के क्रम में बिल्कुल सही है। Answer B. Burzil तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये दोनों ही दर्रे फ्रेंड्स भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। टोगुप दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है? तो टोगुप दर्रा जो है फ्रेंड्स भारत को म्यांमार से जोड़ने वाला एक पर्वतीय मार्ग है। Answer D. भारत का सबसे ऊंचा दर्रा काराकोरम दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो देखिए, काराकोरम दर्रे के बारे में ये तो याद रखिएगा कि ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है और वर्तमान में फ्रेंड्स ये भारत के लद्दाख राज्य में स्थित है। आंसर बी। काराकोरम दर्रे से ही फ्रेंड्स चीन पाकिस्तान तक जाने का एक मार्ग भी बना रहा है। तो काराकोरम दर्रा भारत के लद्दाख राज्य में स्थित है। इनमें से कौन सा दर्रा है जो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है? तो इन चारों दर्रों में से फ्रेंड्स बोमडीला दर्रा एक ऐसा दर्रा है जो कि भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। बोमडीला दर्रा, ये दर्रा फ्रेंड्स तवांग घाटी से तिब्बत तक का मार्ग प्रदान करता है। इनमें से कौन सा दर्रा नीलगिरी एवं अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य में स्थित है? तो नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ी के मध्य में कौन सा दर्रा है? पालघाट दर्रा, जो कि भारत के केरल राज्य में स्थित है। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा दर्रा है जो सिक्किम को लहासा से जोड़ता है? तो इन चार दर्रों में फ्रेंड्स जेजेपला दर्रा एक ऐसा दर्रा है जो कि सिक्किम को लहासा से जोड़ता है और यह दर्रा भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। तुजू दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है जहां से लापू व म्यांमार जाने का मार्ग गुजरता है? तो फ्रेंड्स तुजू दर्रा जो है भारत के मणिपुर राज्य में स्थित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, तुजू दर्रा भारत के मणिपुर राज्य में है, जो देखिए इम्फाल या लापू को म्यांमार से जोड़ता है और लापू से म्यांमार जाने का मार्ग इसी दर्रे से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? वेरी सिंपल, श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाला दर्रा है फ्रेंड्स जोजिला दर्रा। Answer A.
किस दर्रे के पास से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है? तो देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है फ्रेंड्स, वो भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से भारत में इंटर होती है और भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में ये नदी यांगयाप दर्रे के निकट से भारत में प्रवेश करती है। तो यांगयाप दर्रा भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में है, जिसके निकट से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। यह दर्रा देखिए चीन के लिए जाने का मार्ग प्रदान करता है। Answer C. निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा डोगेक्या श्रेणी में स्थित है? तो डोगेक्या श्रेणी में सिक्किम राज्य का नाथुला दर्रा स्थित है। तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तो दर्रा किस राज्य में है फ्रेंड्स? यह भारत के मणिपुर राज्य में है और यह इम्फाल को म्यांमार से जोड़ने वाला दर्रा है। आंसर बी, तुजू दर्रा भारत को म्यांमार देश के साथ जोड़ता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। कौन सा दर्रा महाराष्ट्र में स्थित है जिससे दिल्ली मुंबई के प्रमुख सड़क व रेल मार्ग गुजरते हैं? तो ऐसा दर्रा है फ्रेंड्स भारत के महाराष्ट्र राज्य में थाल घाट दर्रा, जिससे होकर देखिए दिल्ली और मुंबई का सड़क मार्ग भी गुजरता है और रेल मार्ग भी गुजरता है। थाल घाट दर्रा। कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा आकर्षण स्थल है? तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा आकर्षण स्थल फ्रेंड्स रोहतांग दर्रा है। Answer B. Next question देखिए, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। तो इन चार दर्रों में से फ्रेंड्स शिपकिला दर्रा एक ऐसा दर्रा है जो कि भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। हिमाचल प्रदेश से तिब्बत जाने तक का मार्ग ये दर्रा भारत को प्रदान करता है। इस दर्रे के निकट से ही फ्रेंड्स सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। शिपकिला दर्रा। ओके, इसके बाद आगे आ जाइए। निम्नलिखित दर्रों में से कौन सा सतलुज नदी घाटी में स्थित है? तो जस्ट अभी हमने इस पर डिस्कस किया है फ्रेंड्स। सतलज नदी भारत में शीप किला दर्रे के निकट से भारत में प्रवेश करती है। तो शीप किला दर्रा सतलुज नदी घाटी में स्थित है। आंसर सी। किस राज्य में फ्रेंड्स? हिमाचल प्रदेश राज्य में। इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाने वाले तीर्थ यात्रियों को तिब्बत में प्रवेश करने के लिए किस दर्रे को पार करना पड़ता है? तो कैलाश मानसरोवर के यात्रियों को हिमाचल प्रदेश के लिपुलेख दर्रे को फ्रेंड्स पार करना पड़ता है और उसके बाद तिब्बत में कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाना होता है। तो आंसर ए, लिपुलेख दर्रा भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? तो देखिए विश्व में सबसे ज्यादा द्वीप प्रशांत महासागर में देखने को मिलते हैं। प्रशांत महासागर जो कि एशिया महाद्वीप के पूर्व में स्थित है।
इसी में देखिए द्वीपों की सर्वाधिक संख्या देखने को मिलती है। आंसर ए। दिसंबर 2018 में हेवलॉक द्वीप का नया नाम क्या किया गया है? तो देखिए सबसे पहले तो इस द्वीप के बारे में जान लीजिए फ्रेंड्स कि ये द्वीप आखिर है कहाँ। तो देखिए ये भारत के दक्षिण पूर्व में अंडमान निकोबार का एक द्वीप है, जो कि देखिए अंडमान निकोबार की जो कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, उससे 38 किलोमीटर दूर अंडमान पर स्थित है। हेवलॉक द्वीप का देखिए 2018 में नाम बदलकर स्वराज द्वीप रख दिया गया है। तो वर्तमान में स्वराज द्वीप के नाम से जाना जाता है अंडमान निकोबार का हेवलॉक द्वीप। तो आंसर सी। भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल कौन सा है? तो देखिए भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल लद्दाख को माना जाता है, जो कि हाल ही में जम्मू कश्मीर राज्य से अलग किया गया है। तो आंसर ए लद्दाख यहाँ पर सही हो जाएगा। ओके, इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। भारत के थार मरुस्थल का कितना भाग राजस्थान में है? तो देखिए थार का मरुस्थल जो है फ्रेंड्स, ये विश्व का सबसे घनी आबादी वाला मरुस्थल है, जो कि भारत के राजस्थान राज्य में फैला हुआ है। इसके अलावा देखिए इसका कुछ हिस्सा हरियाणा राज्य में भी है और इसके अलावा ये पाकिस्तान तक फैला हुआ है। अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में इस मरुस्थल का 62% क्षेत्र देखने को मिल जाता है। तो राजस्थान राज्य में थार का मरुस्थल बासठ परसेंट फैला हुआ है। किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है फ्रेंड्स माजुली। इसे याद रखिएगा, यह भारत के असम राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी पर दीव स्थित है। तो देखिए ये दमन और दीव का एक द्वीप है फ्रेंड्स, जो कि खंबात की खाड़ी में स्थित है। भारत के पश्चिमी क्षेत्र में खंबात की खाड़ी में यह द्वीप देखने को मिल जाता है। Answer B. इसके बाद देखिए आर्कीपेलागो का अभिप्राय निम्नलिखित में से किसकी कड़ी से है? तो देखिए आर्कीपेलागो का अभिप्राय आपस में जुड़े हुए द्वीप समूह से है। आपस में जुड़े हुए द्वीप समूह को आर्कीपेलागो के नाम से जाना जाता है। तो एक द्वीप से संबंधित ये शब्दावली है, तो आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। लक्षद्वीप समूह कहां पर स्थित है? तो ये भारत के दक्षिण पश्चिम में फ्रेंड्स अरब सागर में स्थित है। आंसर ए। ये भारत के अरब सागर में स्थित एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी कैपिटल कावारत्ती है। इसे भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक 10 डिग्री चैनल द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? तो 10 डिग्री चैनल जो है वो अंडमान को निकोबार से अलग करता है और ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है।
किसको अलग करता है? अंडमान और निकोबार को। मरुस्थल परिभाषित किया जाता है उस क्षेत्र के रूप में जहाँ पर। अब ये चार ऑप्शन देख लीजिए। वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है। तो ये कारण बिल्कुल सही है किसी भी क्षेत्र को मरुस्थल बनने के लिए। तो ऐसे क्षेत्र फ्रेंड्स जहाँ पर वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है और लगातार कई वर्षों तक यही प्रोसेस चल रही है तो ऐसा क्षेत्र मरुस्थल में बदल जाता है। तो आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। जिस क्षेत्र में भी वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है, वो क्षेत्र मरुस्थल हो जाता है। भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप है। तो देखिए, भारत के दोनों ही ज्वालामुखी फ्रेंड्स अंडमान निकोबार पर स्थित है और ये दोनों ज्वालामुखी द्वीप बेरन और नारकोंडम द्वीप के नाम से जाने जाते हैं। कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स ये? अंडमान निकोबार पर। आपस में जुड़े द्वीप समूह को क्या कहते हैं? तो देखिए, अभी हमने इस पर डिस्कस किया था। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को पता होगा। इसे कहा जाता है आर्कीपेलागो। तो आंसर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो देखिए, भारत के सबसे दक्षिण में फ्रेंड्स ग्रेट निकोबार स्थित है, जो कि भारत का सबसे दक्षिणतम द्वीप है। इसी पर देखिए, इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है, तो ग्रेट निकोबार। स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? तो देखिए, भारत के जो क्रांतिकारी थे फ्रेंड्स, उन्हें काला पानी की सजा दी जाती थी और जब उन्हें काला पानी की सजा दी जाती थी तो उन्हें अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर छोड़ दिया जाता था। आंसर बी। इसी द्वीप समूह पर देखिए सेल्यूलर जेल है, जहाँ पर काला पानी की सजा दी जाती थी। तो यह क्षेत्र अंडमान निकोबार द्वीप समूह का क्षेत्र है। माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? वेरी सिंपल, ये नदी द्वीप असम राज्य में स्थित है। भारत एवं श्रीलंका के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो भारत और श्रीलंका के मध्य में फ्रेंड्स एक द्वीप है जिसे कच्चा तीवू द्वीप के नाम से जाना जाता है। यह द्वीप देखिए भारत और श्रीलंका के मध्य विवादित था, लेकिन 1974 में एक समझौते के तहत यह श्रीलंका को सौंप दिया गया है। तो ऐसा द्वीप है कच्चा तीवू द्वीप। वर्तमान में यह श्रीलंका के अधिकार क्षेत्र में है। लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? तो फ्रेंड्स लक्षद्वीप जो कि भारत के दक्षिण पश्चिम में स्थित एक केंद्र शासित प्रदेश है, ये टोटल 36 द्वीपों से मिलकर बना हुआ है। Answer C. Wheeler द्वीप का नया नाम क्या है? सबसे पहले हम इसकी लोकेशन देख लेते हैं फ्रेंड्स। भारत के दक्षिण में देखिए ये ओडिशा राज्य के तट पर स्थित एक द्वीप है। इस द्वीप का नाम बदलकर देखिए एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। कौन सा द्वीप है ये? व्हीलर द्वीप।
न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो न्यू मूर द्वीप की अगर हम बात करें तो ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है फ्रेंड्स। इस द्वीप के मध्य में देखिए भारत और बांग्लादेश के मध्य विवाद चल रहा है। कौन सा द्वीप है? न्यू मूर द्वीप। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में शीत मरुस्थल की सही अवस्थिति को बताता है? तो देखिए शीत मरुस्थल के बारे में अभी तक आपको ये पता चला है कि लद्दाख को शीत मरुस्थल कहा जाता है। अब देखिए लद्दाख में कौन सा क्षेत्र आता है इन चारों में से? तो पीर पंजाल श्रेणी देखिए जम्मू कश्मीर में है तो ये नहीं आएगा। काराकोरम श्रेणी के उत्तर पूर्व का क्षेत्र तो ये लद्दाख क्षेत्र में स्थित है, तो आंसर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। काराकोरम श्रेणी के उत्तर पूर्व का क्षेत्र शीत मरुस्थल का क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कच्चाथीवु द्वीप 1974 में भारत द्वारा किस देश को सौंपा गया था? अभी हमने इसकी बात की थी, ये 1974 में फ्रेंड्स श्रीलंका को सौंपा गया था। आंसर ए। यह द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य में एक विवादित द्वीप था जिसे 1974 में श्रीलंका को दे दिया गया था। थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो वर्तमान में थार मरुस्थल भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। Answer B. भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो इन चार द्वीप को पढ़ लीजिए फ्रेंड्स और याद कीजिए कि हमने कौन सा द्वीप पढ़ा था। तो यह द्वीप कौन सा था? न्यू मूर द्वीप, जिसको लेकर भारत और बांग्लादेश के मध्य में विवाद है। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का खंड था? तो प्राचीन काल में देखिए भारतवर्ष जम्बू द्वीप का हिस्सा था। Answer A. Okay, new Moore द्वीप किन दो देशों के मध्य विवाद का कारण है? तो ये दोनों देश फ्रेंड्स भारत और बांग्लादेश है। Answer B. अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? तो हमने इस पर पहले भी डिस्कस किया था। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह 10 डिग्री चैनल के द्वारा एक दूसरे से अलग किए जाते हैं। 10 डिग्री चैनल। अरब सागर के द्वीपों में से किस भाग को मिनिकाय द्वीपों के नाम से जाना जाता है? तो देखिए मिनिकाय द्वीप जो है वो लक्षद्वीप के सबसे दक्षिण में स्थित द्वीप है और ये लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। कौन सा है फ्रेंड्स? मिनिकाय। और ये कहां पर स्थित है? अरब सागर के दक्षिण में। आगे देखिए, भारत के किस भाग में बेरन ज्वालामुखी द्वीप स्थित है? तो देखिए बेरन ज्वालामुखी जो कि भारत का एक सक्रिय ज्वालामुखी है फ्रेंड्स, ये अंडमान द्वीप समूह पर स्थित है।
अंडमान द्वीप समूह। इसके बाद देखिए, किन द्वीपों का समूह लक्ष्य द्वीप है? तो देखिए, लक्ष्य द्वीप जो है फ्रेंड्स, इसकी विशेषता ही यही है कि यह प्रवाल भित्ति के द्वारा निर्मित हुआ है। तो प्रवाल से उत्पन्न होने वाला द्वीप कौन सा है? लक्षद्वीप। नील द्वीप जो कि अंडमान निकोबार में स्थित है, इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अंडमान निकोबार में स्थित नील द्वीप का नाम बदलकर देखिए शहीद द्वीप कर दिया गया है। Answer D. निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रवाल द्वीप समूह है? तो इन चारों में से फ्रेंड्स, लक्षद्वीप एक ऐसा द्वीप है जिसका निर्माण प्रवाल भित्तियों के द्वारा हुआ है। लक्षद्वीप। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा द्वीप देखिए ग्रेट निकोबार है, जो कि भारत के दक्षिण पूर्व में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। ग्रेट निकोबार। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? भारत की सबसे ज्यादा आबादी सलसेट द्वीप पर निवास करती है। अगर हम सलसेट द्वीप की बात करें तो ये भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। भारत के पश्चिम में महाराष्ट्र राज्य में देखिए मुंबई और ठाणे दोनों ही इस द्वीप पर बसे हुए हैं। तो सबसे ज्यादा आबादी सलसेट द्वीप में भारत में देखने को मिल जाती है। अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल कौन सा है? तो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा घनी आबादी फ्रेंड्स थार के मरुस्थल में निवास करती है और थार का मरुस्थल भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। वर्तमान में भारत के किस स्थान को सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? भारत में सफेद पानी के नाम से लेह क्षेत्र को जाना जाता है। Answer A. Andaman तथा निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफी बार ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसीलिए आप इस क्वेश्चन को स्पेशली याद रखिएगा। देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी सेडल पीक या माउंट सेडल के नाम से जानी जाती है, जो कि देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह के उत्तरी अंडमान पर स्थित है। तो याद रखिएगा, उत्तरी अंडमान पर स्थित माउंट सेडल अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है। क्वेश्चन देखिए, अंडमान और निकोबार में स्थित रास द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित रास द्वीप का नाम बदलकर देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया है। Answer D. अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो देखिए, अरब सागर जो कि भारत के दक्षिण पश्चिम में है, इसमें जो द्वीप है जो कि लक्षद्वीप के नाम से जाने जाते हैं, ये सभी प्रवाल भित्ति के द्वारा निर्मित है। तो वे सभी द्वीप जो है प्रवाल के उद्गम से बने हैं।
आंसर बी। इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कौन वृहद हिमालय में स्थित एक ठंडा रेगिस्तान है? तो इन चारों में से आप सभी जानते हैं लद्दाख एक ऐसा क्षेत्र है जो कि वृहद हिमालय में स्थित है और इसे ठंडा रेगिस्तान कहा जाता है। तो आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। लद्दाख को भारत का ठंडा रेगिस्तान कहा जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, चोराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। तो यह ग्लेशियर केदारनाथ मंदिर के उत्तर में स्थित है। केदारनाथ मंदिर के बारे में आप सभी जानते हैं कि यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। तो उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में केदारनाथ मंदिर के उत्तर में चोराबाड़ी ग्लेशियर है। देखिए, इस ग्लेशियर के पिघलने के कारण केदारनाथ मंदिर के उत्तर में ही गांधी सरोवर झील का भी निर्माण हुआ है। तो चोराबाड़ी ग्लेशियर केदारनाथ मंदिर के उत्तर में उत्तराखंड राज्य में स्थित है। तो आंसर सी हो जाएगा। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वे कौन से हैं? कुल्लू घाटी भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी के मध्य में स्थित है। आंसर ए हो जाएगा। धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी हिमाचल प्रदेश राज्य में है। इन्हीं दोनों श्रेणी के मध्य कुल्लू घाटी स्थित है। इन दोनों ही श्रेणियों के मध्य से फ्रेंड्स व्यास नदी प्रवाहित होती है। इस फैक्ट को भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी। तो इन चारों में से फ्रेंड्स बछेंद्री पाल ऐसी महिला है जो कि 1984 में सफलतापूर्वक माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। इनकी उपलब्धियों के कारण देखिए 2009 में इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार भी दिया जा चुका है। मूल रूप से ये उत्तराखंड की रहने वाली है। बछेंद्री पाल प्रथम भारतीय नारी है जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफल हुई है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस में दिया गया है। तो निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर देखिए हमको जोड़ी मिलाना है कि कौन सा हिमनद किस नदी के मुहाने पर स्थित है। तो देखिए बंदरपूछ यमुना नदी के मुहाने पर है, बिल्कुल सही। बाराशिगरी चेनाब नदी के मुहाने पर है, बिल्कुल सही। मिलाप जो हिमनद है वो मंदाकिनी नदी के किनारे पर नहीं है। सियाचिन नुब्रा नदी के किनारे पर है, ये भी बिल्कुल सही है। और जेमू मानस नदी के किनारे पर नहीं है। तो इसलिए देखिए केवल एक, दो और चार हिमनद ही सही जोड़ी मिलाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आंसर ए हमारा सही हो जाएगा। एक, दो और चार यहाँ पर सही ऑप्शन है।
हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति कैसी है? तो इन चार ऑप्शन में से फ्रेंड्स, हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति सबसे अधिक है। अब इसका कारण क्या है? तो देखिए, यहाँ पर लगातार मानवीय गतिविधियां बढ़ती जा रही है, जैसे पर्यटन का विकास और उद्योग लगाए जाने के कारण इस क्षेत्र में ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता जा रहा है, जिससे हिमालय के जो हिमनद है वो बहुत ही तेजी से पिघलते जा रहे हैं। इसीलिए हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति सबसे अधिक है। निम्न में से कौन सा विशालतम हिमनद है? तो इन चारों में से सियाचिन सबसे विशालतम हिमनद है, जिसकी टोटल लंबाई छिहत्तर किलोमीटर है। ये जो क्षेत्र है भारत के काराकोरम में स्थित है। तो सियाचिन। माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है? माउंट एवरेस्ट वर्तमान में नेपाल में स्थित है, जो कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी टोटल ऊंचाई वर्तमान में 8850 मीटर है। यह विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि नेपाल में स्थित है। नेपाल में इसे देखिए सागर माथा के नाम से जाना जाता है। किसे? माउंट एवरेस्ट को। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पर देखिए दो सूचियां दी गई है, हमें इन दोनों सूचियों को मिलाना है। तो ए नंबर पर देखिए मरखा घाटी, यह भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है, तो ए का थ्री हो जाएगा। जुकू घाटी की बात करें तो ये नागालैंड राज्य में स्थित है, बी का हो जाएगा फोर। सांगला घाटी भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में है, तो सी का हो जाएगा टू। और युथांग घाटी भारत के सिक्किम राज्य में है, तो डी का हो जाएगा वन। अब ये सीरीज देख लीजिए कि यहाँ पर किस ऑप्शन में दी गई है। तो वेरी सिंपल, यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। मरखा घाटी जम्मू कश्मीर में, जुकू घाटी नागालैंड में, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में और युथांग घाटी सिक्किम राज्य में स्थित है। क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं और हमें बताना है कि कौन से कथन यहाँ पर सही हैं। तो पहला देखिए, साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन नल्ला मलाई श्रेणी में स्थित है। तो ये कथन बिल्कुल गलत है फ्रेंड्स। साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन के निकट पथरक्कडावु जल विद्युत परियोजना बनाने का प्रस्ताव है, तो ये यहाँ पर सही है। कुंती नदी मोन घाटी के वर्षा प्रचुर वनों से उद्भूत होती है, तो ये कथन भी यहाँ पर सही है। तो केवल कथन दो और कथन तीन यहाँ पर सही है। अब ऑप्शन देख लीजिए कि कथन दो और तीन ऑप्शन सी में दिया गया है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा आंसर सी। भारत में शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? शांत घाटी या फिर साइलेंट वैली भारत के केरल राज्य में स्थित है। यह भारत के केरल राज्य में पश्चिमी घाट पर नीलगिरी की पहाड़ियों में स्थित है। आंसर बी, शांत घाटी केरल राज्य में स्थित है।
निम्नलिखित में से कौन सी एक चोटी भारत में अवस्थित नहीं है? तो देखिए, गुरला मांधाता की बात की जाए तो ये पर्वत शिखर भारत में नहीं है, बल्कि ये नेपाल में स्थित है। नेपाल की उत्तर पश्चिमी सीमा पर यह पर्वत स्थित है। तो गुरला मांधाता तो भारत में है नहीं, तो पहला तो ये हो गया। फिर देखिए, अगर नामचा बरवा की बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश सीमा के दक्षिण पूर्व में तिब्बत में स्थित है, जो कि चीन के अधिकार क्षेत्र में है, तो ये भी भारत में नहीं है। अब देखिए, नंगा पर्वत भारत में स्थित है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा नहीं है, तो ए और बी दोनों ऐसे पर्वत है जो कि भारत में नहीं है, तो आंसर सी। निम्न में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? इन चार में से फ्रेंड्स हिस्पर हिमनद एक ऐसा हिमनद है जो कि सबसे बड़ा है, तो आंसर ए। निम्न में से कौन हिमालय की चोटियों के पूर्व से पश्चिम दिशा से सही क्रम को प्रस्तुत करता है? तो देखिए, पूर्व दिशा से पश्चिम दिशा की ओर पूछा गया है, तो सबसे पूर्व में देखिए नमचा बरवा है, उसके बाद पश्चिम में आगे बढ़ते हैं तो कंचनजंगा है, और पश्चिम में आएंगे तो माउंट एवरेस्ट है, और सबसे पश्चिम में नंदा देवी देखने को मिल जाएगी। तो आंसर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। हिमालय की चोटियों का क्रम पूर्व से पश्चिम की ओर अगर देखा जाए तो सबसे पूर्व में नमचा बरवा, सेकंड कंचनजंगा, तीसरी माउंट एवरेस्ट और चौथी नंदा देवी है। ओके, इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। गोरलाटा चोटी किस पाट में स्थित है? गोरलाटा चोटी सामरी पाट में स्थित है। ये जो पर्वत श्रेणी है छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। छत्तीसगढ़ राज्य में सामरी पाट पर गोरलाटा चोटी की ऊंचाई 1225 मीटर है, तो आंसर हो जाएगा सामरी घाट। नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? नेलांग घाटी उत्तराखंड राज्य में उत्तरकाशी जिले में स्थित है। आंसर डी हो जाएगा। उत्तराखंड में नेलांग घाटी के निकट ही फ्रेंड्स गंगोत्री नेशनल पार्क भी स्थित है, तो नेलांग घाटी उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अधोलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आइए देख लेते हैं। माउंट आबू अरावली पहाड़ियों पर स्थित है, बिल्कुल सही। कोडाईकनाल अन्नामलाई की पहाड़ियों पर है क्या? बिल्कुल गलत। ये पालनी पहाड़ियों पर है फ्रेंड्स, जो कि तमिलनाडु राज्य में है, तो ये तो सुमेलित नहीं है। शिमला की बात करें तो ये भी पीर पंजाल श्रेणी में नहीं है, बल्कि ये धौलाधर श्रेणी में है, तो ये भी गलत है। तो बी और सी दोनों ऐसे ऑप्शन हैं जो कि सुमेलित नहीं है, तो आंसर डी। कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? वेरी सिंपल, माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। आंसर ए। ऊंचाई आप सभी जानते हैं 8850 मीटर।
निम्नलिखित हिमनदों में कौन सा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में अवस्थित है? तो इन चार हिमनद में से मिलाम हिमनद एक ऐसा हिमनद है फ्रेंड्स जो कि उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र के पिथौरागढ़ जिले में अवस्थित है। मिलाम हिमनद। सबसे बड़ा हिमनद निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सबसे बड़ा हिमनद गंगोत्री हिमनद है फ्रेंड्स, जिसकी टोटल लंबाई 26 किलोमीटर है। इसके अलावा रुंडुन हिमनद की अगर बात करें तो ये 19 किलोमीटर लंबा है और कंचनजंगा हिमनद 16 किलोमीटर लंबा है। तो सबसे लंबा गंगोत्री हिमनद है। दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली महिला पर्वतारोही कौन है? तो ऐसी महिला जिसने दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की है, संतोष यादव है फ्रेंड्स। यह विश्व की पहली ऐसी महिला है जो कि 1992 में और इसके बाद 1993 में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। संतोष यादव भारत के हरियाणा राज्य से है। Answer D. निम्न में से सही क्रम कौन सा है? तो ऊंचाई के आधार पर सबसे ऊंची माउंट एवरेस्ट है पहले नंबर पर, फिर आती है गॉडविन ऑस्टिन जिसे के टू के नाम से भी जाना जाता है, और तीसरी है कंचनजंगा जो कि भारत के सिक्किम राज्य में है। तो आंसर सी हो जाएगा, माउंट एवरेस्ट, गॉडविन ऑस्टिन और कंचनजंगा। ये सबसे ऊंची चोटियों का यहाँ पर सही क्रम है। गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है? गुरु शिखर भारत के राजस्थान राज्य में है, जिसकी टोटल ऊंचाई 1722 मीटर है। यह पश्चिम भारत की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि अरावली पर्वतमाला पर राजस्थान राज्य में स्थित है। क्वेश्चन देखिए, नंदा देवी चोटी यह उत्तराखंड राज्य में गढ़वाल हिमालय पर स्थित है। तो आंसर भी यहाँ पर सही हो जाएगा। इसकी विशेषता है फ्रेंड्स कि यह भारत की तीसरी ऊंची चोटी है। भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू है और सेकंड नंबर पर कंचनजंगा आती है। तीसरी ऊंची चोटी नंदा देवी उत्तराखंड राज्य में गढ़वाल हिमालय पर स्थित है। माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? पूरे विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला जुंको तेबई थी। देखिए, ये जापान की महिला थी जो कि 16 मई 1975 को पहली बार सफलतापूर्वक माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी, जुंको तेबई। इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा अरावली का उच्चतम शिखर है? तो देखिए, जस्ट अभी हमने इस पर डिस्कस किया था, अरावली पर्वतमाला जो कि राजस्थान राज्य में स्थित है, इसका सबसे ऊंचा शिखर है गुरु शिखर। वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन में गुरु शिखर नहीं दिया गया, तो अब अरावली का दूसरा ऊंचा शिखर कुंभलगढ़ के नाम से जाना जाता है। कुंभलगढ़ देखिए राजस्थान के राजसमंद जिले में स्थित है। यह अरावली की दूसरी ऊंची चोटी है।
आंसर सी। अरावली की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए तो वो गुरु शिखर है।